दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट के बारे में बताने वाला हूँ। ये एक wireless keyboard है, रेट्रो स्टाइल का है। वैसे आज की तारीख में मुझे लगता है कि ये जो एक्सटर्नल wireless keyboard है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया है। अगर आप अपने laptop को एज अ desktop की तरह यूज़ कर रहे हैं, मतलब कि आपके पास घर पर desktop नहीं है, laptop ही आपका desktop है, तो ऑलवेज बेटर है कि आप एक एक्सटर्नल keyboard का उपयोग करें। वो क्यों, उसके बारे में भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। लेकिन सबसे पहले ये जो iGear KeyBee retro keyboard और wireless mouse जो है, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते रहिए। तो ये है iGear कंपनी का कीबी wireless keyboard और mouse. ये एक कॉम्बो पैक है जिसमें आपको wireless keyboard भी मिलता है और wireless mouse भी मिलता है। वैसे ये जो keyboard है कैसा दिखने वाला है, बॉक्स के ऊपर ही आपको आइडिया मिल जाता है और ये एक्साइटिंग कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है। ये देखिए। तो चलिए मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। ये लीजिए, बॉक्स को मैंने खोल दिया है और अंदर जो keyboard है उसे इस प्रकार से पैक किया हुआ है। ये देखिए, इस प्रकार का दिखता है ये keyboard. काफ़ी इम्प्रेसिव दिखने वाला keyboard है और यूनिक प्रकार का भी है। फिलहाल देखते हैं कि बॉक्स में और क्या-क्या है। ये देखिए, ये ब्रश दिया हुआ है। बेसिकली ये जो keyboard है, अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें तो ये जो ट्रेडिशनल टाइपराइटर्स जो होते हैं, तो जो कीज़ है उसी स्टाइल में है। और अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें, मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसे ट्विस्ट करता हूँ तो यहाँ पर काफ़ी गैप दिया हुआ है। तो ये जो ब्रश है, हो सकता है कि यहाँ पर डस्ट जमा हो, तो ये जो ब्रश है इसका उपयोग करके जो डस्ट है उसे आप निकाल पाएंगे, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा ये जो कीज़ है ये टाइपराइटर्स की तरह बनाया हुआ है और काफ़ी गैप है यहाँ पर। वैसे इससे आपको डेफिनेटली बहुत ही बढ़िया टाइपिंग एक्सपीरियंस मिलने वाला है। और देखते हैं कि इसके अलावा बॉक्स में हमें क्या-क्या मिलता है। ये है यूज़र मैनुअल, जहाँ पर आपको इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मिल जाएगी। और ये है wireless mouse जो कि बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। इसके अलावा बस यही सारी चीज़ें हैं जो आपको इस बॉक्स में मिलने वाली है। तो ये देखिए, ये है keyboard. इसकी जो बिल्ड और फिनिशिंग है बहुत ही बढ़िया है। वैसे इसकी जो बॉडी है ये प्लास्टिक की बनी हुई है और जो कीज़ है काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहे हैं, क्योंकि मैंने ये जो कलर है खास करके पिंक, वाइट और ऑरेंज, तो ये कलर मैंने सिलेक्ट किया हुआ है। काफ़ी बढ़िया लग रहा है। और नीचे की तरफ अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर कुछ जानकारी दिया हुआ है। साथ में ये जो भाग आप देख रहे हैं यहाँ पर है बैटरीज, और ये जो बैटरीज है इसमें दिया हुआ है, रिमूवेबल बैटरी है। वैसे बैटरी साथ में दिया हुआ था तो मैंने इसे बंद कर दिया है। और जो mouse है ये देखिए, इस प्रकार का दिखता है ये mouse. ये भी ऑप्टिकल mouse है और यहाँ पर जो बैटरी कंपार्टमेंट है ये देखिए, इसके अंदर भी जो बैटरी है वो ऑलरेडी लगा हुआ है। अगर आप चाहें तो इसे रिप्लेस कर सकते हैं। वैसे इसे मैं बाहर निकालता हूँ क्योंकि ये जो बैटरी है ये एक्चुअली इसके ऊपर फिल्म लगा हुआ है तो इसे मैं निकाल देता हूँ। ये लीजिए, और जो बैटरी है इसे मैं फिर से इसमें डाल देता हूँ। अब ये ऑन हो गया है। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये है नैनो रिसीवर, और इसे आपको आपका जो laptop है या फिर जो desktop है उसका जो यूएसबी पोर्ट है उसमें डालना है। उसके बाद ये कनेक्ट करने के बाद आप ये जो keyboard है एज वेल एज जो mouse है, इन दोनों का उपयोग कर पाएंगे। ये जो keyboard है इसके नीचे रबर पैडिंग दिया हुआ है ताकि आपको अच्छा ग्रिप मिल जाए। तो ये जो नैनो रिसीवर है इसे मैं यहाँ पर अटैच करता हूँ, ये लीजिए। और ये जो mouse है इसने अब डिटेक्ट कर लिया है। ये देखिए जो mouse है ये काम कर रहा है। आप देख सकते हैं कि जो mouse है सेकेंडरी स्क्रीन और जो प्राइमरी स्क्रीन है वहाँ पर भी देख पा रहे हैं। तो ये लीजिए नोटपैड मैंने ऑन कर दिया है और अभी जो keyboard है मैं इसका उपयोग कर रहा हूँ। ये देखिए काफ़ी बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। एक्सटर्नल keyboard का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि अगर आप कीज़ को हार्ड प्रेस कर रहे हैं तो भी कोई इशू नहीं है, क्योंकि ये जो laptop का keyboard होता है जब हम इसे उपयोग करते हैं तो थोड़ा सा केयरफुल रहते हैं, सॉफ्टली यूज़ करते हैं। इसे थोड़ा सा टफ किस्म की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, खास करके अगर आप गेम्स खेलते हैं। गेम्स के दौरान काफ़ी लोग keyboard को बैंग करते हैं, तो वैसा आप ये जो एक्सटर्नल keyboard है इससे कर पाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपके पास घर पर laptop है और उसे आप एज अ desktop की तरह यूज़ कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आपके पास desktop नहीं है, तो बेहतर होगा कि आप इस प्रकार के एक्सटर्नल keyboard का उपयोग करें। वो इसलिए क्योंकि जो laptop का कीज़ होते हैं उन पर आपको उतना बढ़िया एक्सपीरियंस नहीं मिलता है जैसे कि आपको नॉर्मल keyboard पर मिलता है, desktop keyboard पर मिलता है। और कभी-कभार वर्कलोड इतना ज़्यादा होता है कि जब हम टाइपिंग करते हैं तो जो कीज़ है उसे बहुत ही हार्ड प्रेस करते हैं। तो इसलिए ऑलवेज बेटर है कि अगर आप एक laptop का यूज़ कर रहे हैं तो एक एक्सटर्नल keyboard का उपयोग करें, खास करके जब आप घर पर या ऑफिस में काम कर रहे हैं। तो वैसे अगर आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो ट्रैवलिंग के दौरान डेफिनेटली जो laptop का बिल्ट इन keyboard है उसका ही आप उपयोग करें, वही एक बेहतर ऑप्शन है। और वैसे भी ट्रैवलिंग के दौरान आप ज़्यादा टाइपिंग वर्क तो नहीं करने वाले हैं, लेकिन एनीवे और दूसरा कोई ऑप्शन भी नहीं मिलता है, इसलिए एक्सटर्नल keyboard और mouse एक बेहतर ऑप्शन है। ऊपर से जब आप इन एक्सटर्नल डिवाइसेस को कनेक्ट करते हैं तो आपको एक तरह से desktop टाइप फील भी मिलता है। तो ये जो प्रोडक्ट है इसमें सिंगल नैनो रिसीवर दिया हुआ है जो कि 2.4 GHz पर काम करता है। ये एक तरह से डोंगल है, प्लग एंड प्ले है, आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ इसे आपका जो laptop है या कंप्यूटर है उसके साथ में कनेक्ट करना है। जहाँ तक बैटरी लाइफ का सवाल है, मुझे लगता है तकरीबन six months to maybe one year तक बैटरी लाइफ चल जाएगा। उसके बाद में आपको जो बैटरीज है उसे रिप्लेस करना पड़ेगा। वैसे तो मार्केट में बहुत सारे कीबोर्ड्स अवेलेबल हैं, आपको सस्ते दाम में कीबोर्ड्स मिल जाएंगे, लेकिन ये जो keyboard है क्योंकि इसे एक यूनिक प्रकार का लुक दिया हुआ है, रेट्रो स्टाइल लुक, तो इसका जो प्राइसिंग है ये थोड़ा सा ज़्यादा है और ऑफकोर्स कलरफुल ऑप्शंस में अवेलेबल है। इसका प्राइसिंग है two thousand seven hundred and fifty rupees, ये अमेज़न पर अवेलेबल है। उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दोस्तों, ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।